सब्सक्राइब कीजिए Dhyeya IAS channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा Dhyeya IAS टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं Dhyeya TV पर। हम बात करेंगे DAILY CURRENT AFFAIRS के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। आज के वीडियो में एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक और घटनाक्रम को हम डिस्कस करेंगे जो हुआ है हमारे पड़ोस में। आपको पता है कि म्यांमार में सैन्य तख्ता पलट हो गया है, अर्थात वहां की सेना ने वहां की चुनी हुई सरकार को सत्ता से हटा दिया है और सत्ता पर नियंत्रण स्थापित कर लिया। तो समझेंगे कि आखिर जो म्यांमार में यह तख्ता पलट हुआ है यह क्यों हुआ है, इसका इतिहास क्या रहा है, और साथ ही समझेंगे कि भारत और म्यांमार दोनों ने लगभग एक ही समय काल में आज़ादी जो प्राप्त की थी, दोनों की डेमोक्रेसी में क्यों इतना अंतर है, क्यों म्यांमार लंबे समय तक सैन्य शासन में रहा है और वर्तमान समय में फिर वहां पर तख्ता पलट हो गया है। और साथ ही समझेंगे ये जो तख्ता पलट हुआ है वह भारत के लिए कितना चिंताजनक है, भारत के लिए म्यांमार क्यों महत्वपूर्ण है। ये जो टॉपिक है आईआर के पॉइंट ऑफ व्यू से और साथ ही साथ इंडिया की इंटरनल सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी महत्वपूर्ण होने वाला। आइए थोड़ा सा हम इसको समझते हैं, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे मैप के माध्यम से, जिससे टॉपिक पर हमारी अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो सके। यह जो टॉपिक है सिर्फ यहाँ पर सैन्य तख्ता पलट जो हुआ है उसके विषय में इंफॉर्मेशन देने का नहीं है, बल्कि यह समझने के लिए है कि दरअसल अगर हमारे किसी पड़ोसी देश में सैन्य तख्ता पलट होता है या फिर वहां पर सैन्य ताकत स्थापित होती है तो उससे किस प्रकार की विषम चुनौती उत्पन्न हो सकती है। आइए थोड़ा सा हम समझते हैं। देखिए हमारे स्क्रीन पर मैप दिखाया गया है, यहाँ पर देखेंगे तो हमको इंडिया दिखाया गया। इंडिया से अगर हम अपने पूर्वोत्तर भारत की ओर जाएं तो आपको पता चलेगा कि बीच में एक देश है जिसका नाम है बांग्लादेश। अभी जो बांग्लादेश से ऊपर की ओर होकर देखिए, ये आपका एक पतला सा रास्ता है जिसको आप चिकन कॉरिडोर के नाम से जानते हैं, सिलीगुड़ी कॉरिडोर के नाम से जानते हैं। इसी रास्ते के माध्यम से हम यहाँ पर पहुंचते हैं। लेकिन यहीं पर अगर देखेंगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा म्यांमार, और जो म्यांमार की लोकेशन है आपको पता चलेगी कि हमारे पूर्वोत्तर के कुछ राज्य इससे बाउंड्री शेयर करते हैं। ऐसे में हमारा प्रयास एक चल रहा था, वह प्रयास यह था कि हम बंगाल की खाड़ी से होते हुए म्यांमार तक पहुंचें और म्यांमार से होकर हम नॉर्थ ईस्ट इंडिया को भी क्या करें, उसी तरह से जोड़ें जैसे कि हमने भारत के अन्य राज्यों को जोड़ा है।
और साथ ही साथ इस पूरे क्षेत्र में विकास को बढ़ावा देने के लिए हम कई प्रकार के प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे और इसी के कारण म्यांमार आज के समय में हमारे सबसे महत्वपूर्ण पड़ोसी देशों में से एक था। सब कुछ अच्छा चल रहा था, लेकिन जैसे ही आज हम आप जगे तो हम लोगों ने न्यूज ब्लिंक करता हुआ देखा कि यहाँ पर क्या हुआ है, तख्ता पलट हो गया है। आइए थोड़ा सा और हम कुछ चीज़ों को समझते हैं। थोड़ा सा मैप में आप कुछ चीज़ों को समझ लीजिए, जैसे कि यहाँ पर आपको म्यांमार दिखाया गया है, यहाँ पर आपको चाइना दिखाया गया है, यहाँ पर आपको लाओस दिखाया गया है, यहाँ पर थाईलैंड है, ये है आपका कंबोडिया। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बांग्लादेश है और यह जो बंगाल की खाड़ी वाला क्षेत्र, इसका जिक्र कई बार आपको आगे आने वाले टेक्स्ट में मिलेगा। अब थोड़ा सा हमने म्यांमार को जूम करके आपके सामने रखा है। यहाँ पर देखेंगे तो ये रहा आपका नाइफी, तो यहाँ की जो राजधानी है उसको दिखाया गया है। ये है मांडले, जिसका इतिहास में आपने कई बार जिक्र सुना होगा और काफ़ी। ये देखिए यहाँ पर है आपका यांगून, जिसको पहले रंगून के नाम से जाना जाता था। बाकी सब चीज़ें आपने देख ली, तो थोड़ा सा हम इसको एक इमेज के माध्यम से, एक सैटेलाइट व्यू के माध्यम से इसको हम थोड़ा सा देखते हैं। इससे क्या होगा, थोड़ा सा टॉपिक पर जो आपकी अंडरस्टैंडिंग है वो और बेहतर हो सकेगी। देखिए हमारे स्क्रीन पर इंडिया का जो है कि मैप है, इसको अगर हम देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि यह जो इंडिया का मैप है, इससे हम पूरब की ओर आएँ तो यहाँ पर आपको म्यांमार लिखा दिखाई देगा। ब्रैकेट में लिखा होगा इसका नाम बर्मा, जिसको पहले म्यांमार को ही पहले बर्मा के नाम से जाना जाता था। मैं पूरी क्रोनोलॉजी बताऊंगा, बस मैं मैप की इंपॉर्टेंस इसलिए समझा रहा हूं ताकि यहाँ की जो जियोपॉलिटिक्स है उसकी गंभीरता को आप समझ सकें। अब इसको देखिए, मैं थोड़ा सा जूम कर रहा हूं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर कई अन्य जो है कि देश हैं और उनके साथ इसकी बाउंड्री शेयर होती है। यहाँ पर देखिए चाइना आपको दिखाया गया है, यहाँ पर आपको दिखाया गया है लाओस, यहाँ पर थाईलैंड दिखाया गया है और नीचे की ओर आएंगे तो आपको दिखाया गया है मलेशिया और यहाँ पर सिंगापुर दिखाया गया। अब जितना आपको टेक्स्ट के और मैप की ज़रूरत थी वो हो चुका है। अब थोड़ा सा टेक्स्ट के माध्यम से हम आगे जो है कि इस चीज़ को बढ़ाते हैं। म्यांमार दक्षिण पूर्वी, अ, एशिया का एक प्रमुख देश है जो इंडो चाइना प्रायद्वीप पर स्थित है। शब्द ध्यान दीजिए, एक प्रायद्वीप ये क्षेत्र है जिसको मैंने अभी मैप के माध्यम से दिखाया, इसका नाम है इंडो चाइना। दरअसल है क्या, यहाँ पर यह जो प्रायद्वीप वाला क्षेत्र है जिसको मैं और यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, जैसे यह जो क्षेत्र है यह इसी को कहा गया है इंडो चाइना प्रायद्वीप। तो यह जो इंडो चाइना प्रायद्वीप वाला क्षेत्र है इसके पड़ोस में दो देश हैं। पहला जो देश है वह है इंडिया और बगल में एक और पड़ोसी इसका बड़ा देश है जिसका नाम, तो कुल मिलाकर यहाँ पर इंडो चाइना जो नाम दिया गया है यह एक प्रतीक के रूप में दिया गया है, दो पड़ोसी देशों की भूमिका को यहाँ पर दर्शाता। इस प्रायद्वीप पर म्यांमार के अलावा Laos, Thailand, Vietnam, Cambodia, Malaysia और सिंगापुर जैसे देश स्थित हैं।
भारत के चार राज्यों की बाउंड्री जो है कि हमारी म्यांमार से लगती है और वह है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। इसलिए मैं इन सब चीज़ों को बता रहा हूं ताकि जब मैं आगे वहां पर जो परिस्थितियां उत्पन्न हो रही हैं उनके विषय में जब मैं कंसर्न पर बात करूं तो आपको लगे कि हाँ, पूर्वोत्तर भारत की यह राज्य उससे बाउंड्री शेयर करते हैं और वहां पर कौन-कौन सी चुनौतियां उत्पन्न हो सकती हैं। इस देश की जो राजधानी है उसके दो नाम प्रोनाउंस किए जाते हैं, दोनों को हमने लिखा है। एक जो ज़्यादा प्रोनाउंस किया जाता है वह है नाइपीता या फिर नाइपीडा, ये दोनों नाम यहाँ पर रखे। यहाँ का जो सबसे बड़ा शहर और पुरानी राजधानी है जिसको हमने आपको दिखाया वह यांगून है, इसको यंगून भी बोलते हैं, जिसका पुराना जो नाम था वह रंगून था। इसकी, इस पूरे देश की जो जनसंख्या है लगभग 5.5 करोड़ है। अब 5.5 करोड़ जो जनसंख्या है वह यहाँ के जो रिसोर्स हैं उसके हिसाब से पर्याप्त है, लेकिन वह तभी हो सकता था जब यहाँ पर एक चुनी हुई सरकार रहती और अपने संसाधनों का बेहतर उपयोग कर पाती। लेकिन जैसा कि अब मैं आपसे इतिहास का जिक्र करने जा रहा हूं, आपको पता चलेगा कि लगभग 5 दशक तक यह देश जो है कि सैन्य शासन में रहा है। समझते हैं थोड़ा सा इसको। इस यह जो म्यांमार का इतिहास है बहुत पुराना है, लेकिन इस यहाँ के जो क्रमबद्ध इतिहास का प्रारंभ होता है वह होता है सन 1044 ईस्वी के मध्य। और यहाँ पर हुआ क्या था कि यहाँ पर एक वंश की स्थापना की गई थी जिसका नाम था मियन वंश। जो म्यांमार शब्द है उसमें भी यह जो वंश है इसका जिक्र आता है। सन बारह सौ सत्तासी में क्या हुआ, कुबलई खान ने आक्रमण कर दिया और इससे यह जो वंश स्थापित हुआ था यह टूट गया। और इसके बाद अगले लगभग 500 वर्षों तक यह जो पूरा म्यांमार वाला क्षेत्र है छोटे-छोटे टुकड़ों में राज्यों में बटा हुआ था। लेकिन इसी समय सत्रह सौ चौवन का समय आता है और सत्रह सौ चौवन में अलोंगपाया या इसको अलोंगपरा भी बोलते हैं, सान और जो है कि मान साम्राज्य को जीतकर बर्मी वंश की स्थापना की और यहीं से बर्मा नाम निकल कर आया। मैं अभी बताऊंगा कि बर्मा कैसे म्यांमार में बना, वो सभी बताऊंगा। अभी हमें समझना है, देखिए यहाँ पर एक मियन वंश आया, दूसरा जो वंश आया वह है बर्मी वंश। और यह जो स्थापना इस समय हुई थी, इसका जो शासन था वह लगभग उन्नीसवीं शताब्दी तक रहा। अंग्रेजों ने भारत पर जब अपनी पकड़ स्थापित कर ली, अब देखिए जो मैंने मैप आपको दिखाया उसको फिर से एक बार मैं दिखा देता हूं चीजें के लिए। देखिए आज ये जो बांग्लादेश है, हमेशा तो यह देश एक था नहीं, यह क्या था, भारत का एक भाग हुआ करता था। तो अब आपको यह पता है कि जो पश्चिम बंगाल वाला क्षेत्र है, बांग्लादेश वाला यह जो एरिया उस समय था ब्रिटिश कॉलोनी की एज में, जब यहाँ पर अंग्रेजों ने अपना राज्य स्थापित कर लिया तो उनको लालच आया कि हमें क्या करना चाहिए, पूरब की ओर बढ़ना चाहिए। अर्थात उनको लगा कि अब हमें क्या करना चाहिए, म्यांमार वाले क्षेत्र पर, बर्मा वाले क्षेत्र पर हमें अपना अधिकार करना चाहिए। और ऐसा अंग्रेजों ने किया भी। अठारह सौ के बाद अगर हम देखेंगे तो अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने पूर्व की ओर जो अपना विस्तार था उसको तेज कर दिया, जिसके कारण भारत जो बर्मा जो म्यांमार युद्ध हुआ। अब देखिए जो भारत और म्यांमार युद्ध हुआ इसको एंग्लो बर्मा युद्ध कहा जाए तो ज़्यादा ठीक है। हालांकि यह इसलिए इस कई बार लिख दिया जाता है क्योंकि उस समय जो कि ब्रिटिश जो कंपनी थी वह क्या कर रही थी, यहाँ जो है कि शासन कर रही थी भारत में, उसका शासन यहाँ पर स्थापित हो गया था। आपको पता है कि प्लासी युद्ध और बक्सर के युद्ध के बाद अंग्रेज कैसे यहाँ पर स्थापित होते हैं। कुल मिलाकर यहाँ पर क्या हुआ, पहला जो है कि एंग्लो बर्मा युद्ध हुआ और यह प्रथम एंग्लो बर्मा युद्ध हुआ 1824 से लेकर 1826 के बीच। और यह जब युद्ध हो रहा है उससे पहले दोनों देशों के संबंध, अर्थात एक देश के रूप में भारत जिस पर जो है कि ब्रिटेन ने कब्जा किया हुआ है, दूसरा जो कि बर्मा है, इन दोनों के जो संबंध थे काफी अच्छे थे, सांस्कृतिक संबंध काफी मजबूत थे। कारण इसमें अगर ज्यादा हम ना देखें तो दो तीन कारण जो प्रमुख थे। पहला तो था कि बौद्ध धर्म के रूप में आपको पता है कि जो बर्मा वाला क्षेत्र है, म्यांमार वाला क्षेत्र है, यहाँ की बड़ी आबादी बौद्ध धर्म को मानती है। बौद्ध धर्म का जो उत्पत्ति हुई वह भारत से हुई। उसके अलावा इन दोनों देशों के जो क्षेत्रों के व्यापार थे वो भी काफी अच्छे थे। कुल मिलाकर जब क्या हुआ, प्रथम एंग्लो बर्मा युद्ध हुआ तो इससे क्या हुआ, जो हमारे सांस्कृतिक संबंध थे उसको अंग्रेजों ने प्रभावित करने का प्रयास किया। इस जो एंग्लो बर्मा प्रथम युद्ध हुआ 1824 से लेकर 1826 के बीच, इसमें अंग्रेजों को जीत हुई। अर्थात उनको जब जीत मिली तो जीत मिलने के बाद उन्होंने क्या रखा, बर्मा के सामने अर्थात म्यांमार के सामने शर्त रखा कि आपको हमारे साथ संधि करनी होगी। और 1826 में यांडबू की संधि होती है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि जो यांडबू की संधि है वो किसके किसके मध्य में हुई थी। तो ध्यान दीजिएगा, प्रथम एंग्लो बर्मा जो युद्ध हुआ था उसके बाद क्या हुई थी, यांडबू की संधि हुई थी। इस संधि के फलस्वरूप अंग्रेजों को बर्मा के जो पश्चिमी भाग है, पश्चिमी भाग कौन सा, जो हमारे पूर्वोत्तर भारत से लगता हुआ क्षेत्र है, उसके भाग पर क्या हुआ और जो है कि अधिकार मिल गया अंग्रेजों को। और चूंकि असम के कुछ क्षेत्रों पर भी क्या था कि जो वहां पर बर्मा में जो शासन कर रही सत्ता थी उसका अधिकार था, तो असम के भी कुछ क्षेत्रों पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया। ध्यान दीजिए हम क्या कह रहे हैं, जो यांडबू की संधि हुई थी उसके फलस्वरूप अंग्रेजों को म्यांमार या बर्मा के जो पश्चिमी क्षेत्र है, जो इंडिया से लगे हुए क्षेत्र है, उस पर, पर तो अधिकार मिला ही, असम के कुछ क्षेत्रों पर भी अधिकार मिल गया। और इससे क्या हुआ, यहाँ से अंग्रेजों को बर्मा में अब म्यांमार में हस्तक्षेप करने का अधिकार मिल गया। और इस तरह भारत के साथ साथ बर्मा भी अब क्या हो गया, एक तरह का ब्रिटिश उपनिवेश बन गया।
भारत का जो गवर्नर जनरल होता था वह बर्मा जो है कि बर्मा की सत्ता को या म्यांमार की सत्ता को भारत में बैठकर चलाता था। तो स्वाभाविक है एक उपनिवेश की तरह इसके साथ व्यवहार किया जा रहा था। अठारह सौ बावन में दूसरा युद्ध हुआ अंग्रेजों के बीच और साथ ही साथ जो है कि बर्मा के बीच। और इससे क्या हुआ, जो बर्मा अर्थात म्यांमार का जो दक्षिणी भाग है यह किसके अधीन चला गया, अंग्रेजों के पास चला गया। और अगर देखा जाए तो अठारह सौ छियासी में तो संपूर्ण बर्मा पर क्या हो गया, अंग्रेजों का राज हो गया। और इस तरह से भारत के तरह ही यहाँ पर भी क्या हुआ, यह बर्मा पूरी तरह से उपनिवेश बन गया। पूरे क्षेत्र में लगभग लगभग ब्रिटेन का क्या हो गया, अधिकार हो गया। और यहाँ पर भारत में बैठा हुआ जो गवर्नर जनरल था वह अपने जो है कि शासन को वहाँ पर रेगुलेट करता था, चलाता था। इसी बीच जो है कि 1935 का जो अधिनियम आया, इसके द्वारा क्या किया गया, बर्मा की सत्ता का हस्तांतरण कर दिया गया। अर्थात इसके यह कहा गया कि बर्मा को क्या किया गया, एक अलग उपनिवेश के रूप में बना दिया गया। अब हुआ, अब थोड़ा सा ये जो 1935 का अधिनियम आया उससे पहले भारत में जो घटनाएं हो रही थी उनको समझिए। उस समय क्या हो रहा था, हमारे यहाँ राष्ट्रीय आंदोलन काफी तीव्र गति से बढ़ रहा था। महात्मा गांधी जी के साथ साथ जो है कि जो हमारे यहाँ के क्रांतिकारी थे वह किसी भी तरह से यहाँ से अंग्रेजों को हटाना चाहते थे। तो जैसे भारत में आंदोलन हो रहा था, ठीक इसी तरह से बर्मा या म्यांमार वाले क्षेत्रों में अंग्रेजों को हटाने के आंदोलन हो रहे थे। ऐसे समय में अंग्रेजों ने सोचा कि क्यों ना बर्मा को भारत से अलग कर दिया जाए, जिससे दोनों के यहाँ पर जो सम्मिलित मिलजुल कर विरोध होता है उसको कम किया जा सके। आपको याद होगा जो बंगाल विभाजन हुआ था भारत में, तो बंगाल विभाजन में क्यों हुआ था, इन्हीं कारणों से हुआ था। अंग्रेजों ने किया था कि जो राष्ट्रीय नेतृत्व है, जो बढ़ता हुआ आक्रोश है उसको कम किया जा सके। ठीक यहां पर भी क्या किया, बर्मा को अंग्रेजों ने अलग कर दिया। कब अलग किया, यह किया 1937 में, और किस अधिनियम के तहत किया, 1935 के। अब उसके बाद क्या हुआ कि जब अलग कर दिया गया, अलग तरह से वहां पर शासन चलाया जाना था, लेकिन था तो वो भी क्या है, एक उपनिवेश। द्वितीय विश्व युद्ध इसी बीच में प्रारंभ हो जाता है और यहाँ पर द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान ने बर्मा के जो बर्मा में जो जापानियों के द्वारा प्रशिक्षित बर्मा आजाद फौज, ध्यान दीजिएगा, बर्मा आजाद फौज के साथ मिलकर क्या किया, जो वहां पर ब्रिटिश कंपनी थी या ब्रिटिश सत्ता थी उस पर हमला कर दिया। और इसी समय आपको पता है यहाँ पर आजाद हिंद फौज भी स्थापित होती है, जिसका नेतृत्व कर रहे होते हैं सुभाष चंद्र बोस जी। और ऐसे समय में क्या होता है कि सुभाष चंद्र बोस जी की वजह से और साथ ही साथ आजाद हिंद फौज की वजह से भारत का पूरा जो समर्थन पहले से भी म्यांमार के साथ जुड़ा हुआ था कि वहां पर भी डेमोक्रेसी स्थापित होना चाहिए, उपनिवेश की समाप्ति होनी चाहिए, भारतीयों का जोड़ा और बढ़ गया। अर्थात पहले से जो हमारे संबंध थे उन संबंधों में और मजबूती है। और आपको पता है कि जैसे ही ब्रिट वहाँ पर जापान का हमला हुआ और सभी चीज़ें हुई, तो ब्रिटेन ने आपको पता है कि म्यांमार को जिस तरह से छोड़ा या बर्मा को जिस तरह से छोड़ा, वहाँ को वहाँ पर जो रहने वाले लोग थे उनको उनके हाल पर छोड़कर जो कि ब्रिटिश कंपनी के लोग और ब्रिटिश अधिकारी क्या हो गए, अपने अपनी जान के लिए बचाकर भागने लगे और इस तरह से पूरा जो बर्मा वाला क्षेत्र था उसको ऐसे ही छोड़ दिया गया बर्बाद होने के लिए। तो अब भारतीयों को लगा कि एक देश पर जिस पर आपने शासन किया था आप उसको ऐसे कैसे बर्बाद होने के लिए छोड़ सकते हैं। कुल मिलाकर यहाँ से क्या हुआ और जो है कि सिंपैथी भारतीयों के म्यांमार के लिए बढ़ गई और ब्रिटिश सरकार के खिलाफ आक्रोश भी। और इसी के कारण आप देखते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध के समाप्त होने के बाद भारत में भी जो है कि कई तरह के आंदोलन होते हैं, भारत छोड़ो आंदोलन से लेके कई प्रकार के आंदोलन होते हैं, क्योंकि भारतीयों को अब एहसास हो चुका था कि यह जो ब्रिटिश सरकार है किसी भी तरह से लोकतंत्र को मानती नहीं है। ये कहती जरूर है कि हम यहाँ पर जो है कि सभ्य बनाने आए हैं, लोकतंत्र स्थापित करने आए हैं, हम ज़्यादा प्रगतिशील हैं, लेकिन ऐसा कुछ था नहीं। खैर, द्वितीय विश्व युद्ध में जापान की हार के बाद ब्रिटेन ने पुनः क्या किया, उसी म्यांमार या बर्मा वाले क्षेत्र पर अपना नियंत्रण बढ़ाने का प्रयास किया जिसको वह अपने हाथ पर छोड़ आया था। लेकिन इसी बीच में एक और क्रिया हो रही थी, एक नेता जो वहां पर उभर रहे थे, जैसे हमारे यहाँ राष्ट्रीय आंदोलन में कुछ नेता उभर रहे थे, ऐसे ही एक नाम था और वह था आंग सान। जो आंग सान थे इन्होंने क्या किया था, anti fascist people's freedom league जो है कि बनाया था और इसके मदद, इसको जो है कि मदद मिली, अर्थात आंग सान ने जो anti fascist people's freedom league बनाया था इसको ब्रिटेन ने समर्थन दिया और इस तरह से बर्मा को आंग सान के नेतृत्व में या फिर कहें anti fascist people's freedom league के नेतृत्व में ब्रिटेन ने पुनः क्या कर लिया, जापान को ब्रिटेन बर्मा से जो है कि बाहर करा दिया और आंग सान के नेतृत्व में एक छह सदस्यीय अंतरिम सरकार का गठन हुआ। और गठन इसलिए हुआ क्योंकि अंग्रेजों ने कहा कि जैसे हम इंडिया में उन्होंने प्रपोजल रखा कि हम इसको छोड़कर जाएंगे, उपनिवेश को आज़ादी देंगे, तो ऐसे ही यहाँ पर क्या हुआ, एक अंतरिम सरकार का गठन किया गया। अब जो ये आंग सान थे यह म्यांमार के माने जाते हैं, राष्ट्रपिता कहलाते हैं, इसलिए मैंने आपका जिक्र, इनका जिक्र किया। आने वाले समय फिर से इनका जिक्र आएगा। अब जो आंग सान थे इनको क्या हुआ, जैसे आज़ादी जो मिलने वाले थे उससे छः माह लगभग पहले ही इनको जो है कि इनकी हत्या कर दी गई। लेकिन जो आंग सान के सहयोगी थे यूनू, इनकी अगुवाई में क्या हुआ, 4 जनवरी 1948 को बर्मा को क्या हुआ, ब्रिटिश राज से आज़ादी मिल गई। हम हो जाते हैं 15 अगस्त 1947 को आज़ाद और 4 जनवरी 1948 को बर्मा को क्या हो गया, ब्रिटिश आज़ादी से मुक्त किया गया। और इससे पहले ही इनके जो राष्ट्रपिता आंग सान थे, जिन्होंने anti fascist people freedom league की मदद से जो है कि वहाँ जापान के लोगों को बाहर किया था या फिर से बर्मा को खड़ा करने का प्रयास किया था।
यहाँ पर जो है कि इनकी हत्या हो चुकी थी, लेकिन यहाँ पर यह उम्मीद की जा रही थी कि 4 जनवरी 1948 के बाद बर्मा या म्यांमार के लोग अपने हिसाब से शासन चलाएंगे और लोकतंत्र स्थापित करेंगे। लेकिन ब्रिटिश उपनिवेशवाद के चंगुल से मुक्त होने के बाद 1962 तक वहाँ लोकतांत्रिक सरकारें जरूर निर्वाचित होती रहीं, लेकिन इसके बाद यह क्रम आगे नहीं बढ़ पाया। सेकेंड बार 1962 को जनरल ने विन के नेतृत्व में वहां की सेना ने क्या कर दिया, तख्ता पलट कर दिया और तख्ता पलट करते हुए सत्ता पर कब्जा कर लिया। अर्थात यहां पर जो चुनी हुई सरकार थी वह जो है कि हटा दी गई और सत्ता पर जो है कि क्या हो गया, मिलिट्री आ गई। आपने देखिए जो अपने पड़ोस में दो देश हैं, जैसा कि एक हम पाकिस्तान को देखते हैं, एक यहाँ पर देखते हैं, हर कला कि हम म्यांमार की बात कम करते हैं, इसीलिए मैंने सोचा कि आपको पूरी क्रोनोलॉजी बताऊं। तो यहाँ पर क्या हुआ, उसी तरह से जैसे पाकिस्तान में हो रहा था, यहाँ पर भी क्या हो रहा था, जो है कि सैन्य तख्ता पलट हुआ या फिर कहें सेना ने तख्ता पलट कर दिया। अब जो है कि आंग सान सू की जो आपने एक नाम सुना होगा, उनके विषय में जानते हैं, फिर चीज़ों को हम फिर से आगे बढ़ाएंगे। तो देखिए जो यहाँ के राष्ट्रपिता कहे जाते हैं उनका क्या नाम हमने बताया, आंग सान, और उनकी जो पुत्री हैं उनका नाम है आंग सान सू की। और इनका जो जन्म हुआ था इनके पिता के हत्या के कुछ समय पहले ही जो है कि जून 1945 में यांगून अर्थात जिसको पहले रंगून के नाम से जाना जाता था, उसमें इनका जो है कि जन्म हुआ था। अब जब है कि जब आज़ादी के बाद क्या हुआ कि बर्मा में जो नई सरकार बनी थी, जिसको हमने कहा कि एक निर्वाचित सरकार आई, उसमें एक बड़ा नाम आंग सान सू की की माँ जो थी वह थी खिनकई, इनका बड़ा नाम था। ध्यान दीजिए मैं क्या बताना चाह रहा हूं, मैंने ये कहा कि वहां पर क्या हुआ सबसे पहले कि आज़ादी मिली 1948 में, और 1948 में जब आज़ादी मिली उससे पहले ही क्या किया जा चुका था, इनके जो राष्ट्रपिता कहे जाते हैं आंग सान, उनकी हत्या हो गई। हत्या के बाद अब जो वहां पर एक पॉपुलर नेता के रूप में थी वह थी खिनकई, जो आंग सान की जो है कि पत्नी थी, और आंग सान सू की जिनका जिक्र अब आने वाला है उनकी क्या है मांग। तो कुल मिलाकर इन्हें जो है कि जो खिनकई थी, जो आंग सान की वाइफ थी, इनको 1960 में भारत और नेपाल में बर्मा का, का जो है कि राजदूत नियुक्त किया गया। अब ये देखिए 1960 में नियुक्त किया गया और मैंने क्या कहा कि वहां पे 1962 में क्या हो गया था, तख्ता पलट हो गया था। तो जब इनको नियुक्त किया गया तो कहाँ का नियुक्त, भारत और नेपाल में बर्मा का राजदूत नियुक्त किया गया। यह अपनी पुत्री जिनका नाम है आंग सान सू की को लेकर आई थी और इन्होंने दिल्ली के श्री राम कॉलेज से राजनीति विज्ञान में स्नातक की डिग्री हासिल की। इसके बाद जो है कि सू की ब्रिटेन, अमेरिका और इन्होंने बाहर जो है कि देशों में अपना लंबा समय बिताया।
लेकिन वर्ष 1988 में सूकी अपनी बीमार मां की सेवा के लिए म्यांमार लौटी। तो जब म्यांमार लौटी तो उस समय इन्होंने देखा कि म्यांमार में लोकतंत्र की मांग हो रही है। अर्थात 1962 में जो यहाँ पर सेना ने तख्ता पलट करके सत्ता अपने हाथ में ले ली थी, उसके खिलाफ 1980 के दशक में काफ़ी ज़्यादा विरोध प्रदर्शन होने लगा था। अब जब आंदोलन यहाँ पर चल रहा था और चूंकि सूकी का जो नाम था इनके जो राष्ट्रपिता म्यांमार के माने जाते हैं उनसे जुड़ा हुआ था, तो इन्होंने आंदोलन का नेतृत्व अपने हाथ में ले लिया और हाथ में लेने के बाद सूकी अर्थात आंग सान सूकी, जो कि आंग सान जो कि यहाँ के राष्ट्रपिता उनकी पत्नी, उनकी जो है कि बेटी हैं, उन्होंने कहा कि हम अब एक पार्टी की स्थापना करते हैं और इन्होंने किया भी, जिसका नाम है नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है एनएलडी अर्थात नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी। ध्यान दीजिएगा, इन्होंने एक पार्टी का गठन किया और कहा कि जो यहाँ के युवा लोकतंत्र की बात कर रहे हैं, डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं, यह डेमोक्रेसी इनको मिलनी चाहिए। और 1962 से जो यहाँ पर सैन्य ताकत है, सैन्य सत्ता है, उसको हटाया जाना चाहिए। अब हुआ क्या, यह तो ये लोग मांग कर रहे थे, लेकिन हमने क्या कहा आपको 1962 में ही जो तख्ता पलट होने के बाद क्या हुआ, यहाँ की सेना ने एक दलीय शासन प्रणाली को स्थापित कर दिया था और जो सेना के अधिकारी थे यह बारी-बारी से क्या करते थे, राष्ट्र प्रमुख बनते थे और शासन चलाते थे। तो क्या यह अपना जो है कि जो इनकी सत्ता पर पकड़ थी इसको छोड़ते या नहीं छोड़ते? और इसी के कारण जो है कि इस सेना के जो नेतृत्व में भी कई प्रकार की चीजें देखने को मिलती थी। और इसी में एक घटनाक्रम होता है जो कि आंग सान सू की, अ, के लिए क्या होता है, एक तरह का वरदान साबित होता है। सेना समर्पित जो दल था जिसका नाम था सोशलिस्ट प्रोग्राम पार्टी के वर्चस्व को धक्का 1988 में लगा, 1988 में लगा, जब सेना के एक अधिकारी जिसका नाम था सो मांग ने बड़े पैमाने पर चल रहे जन आंदोलन के दौरान सत्ता को हथियाते हुए, अर्थात सत्ता का जो स्वरूप जिसको 1962 से लेकर सेना आगे बढ़ रही थी उसको जो है कि साइडलाइन करते हुए एक नया जो है कि सैन्य परिषद इन्होंने बना लिया। अर्थात यह पता चला कि सेना में भी अपने कई गुट हैं और उसमें सत्ता को लेकर संघर्ष हो रहा। तो इन्होंने क्या किया, एक नया सैन्य परिषद गठन किया और गठन करने के बाद आंदोलन को बेरहमी से कुचल दिया। अब जब सेना ने ऐसा बेरहमी से इस आंदोलन को कुचला जो मांग कर रहा था डेमोक्रेसी अर्थात लोकतंत्र की, और इस समय जो नाम जुड़ गया था आंग सान सू की इस आंदोलन से जुड़ गई थी, और उन्होंने इसी समय जब देखा कि आज जो है कि सेना इस तरह से बेरहमी से आंदोलन को कुचल रही है, पूरे देश में गुस्सा है, इसी समय उन्होंने क्या कर दिया, एनएलडी अर्थात नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी का क्या कर दिया, गठन कर दिया।
अब इन्होंने तो गठन कर दिया और ये मांग कर रहे थे क्या करना चाहिए, हमें डेमोक्रेसी मिलना चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो सैन्य कब्जा जमाया गया था 1988 में, यह जो सत्ता थी काफ़ी मजबूत थी सेना की, और इन्होंने जो है कि कहा कि हम ऐसा कुछ भी करने वाले नहीं हैं। और यह जो सैन्य शासन है इसको जाना जाता है जुंटा के नाम से। तो अगर आपसे कोई पूछे जुंटा, तो दरअसल ये क्या है, एक प्रकार एक स्पेनिश शब्द है जिसका अर्थ होता है मिलिट्री के समूह के द्वारा शासन किया जाना। अब यह क्या कर रहे थे, ये जुंटा ने कहा कि हम कुछ भी ऐसा करने वाले नहीं हैं। और इन्होंने क्या, ये इनका जो जुंटा शासन है इसका दूसरा जो नाम होता है एसपीडीसी होता है, state peace and development council. तो ये कहने के लिए क्या कर रहे थे, यहाँ पर शांति और डेवलपमेंट की बात कर रहे थे, लेकिन लोकतंत्र की क्या हो रही थी, हत्या हो रही थी। खैर, यहाँ पर जो आंदोलन बढ़ने लगा, युवाओं का आक्रोश बढ़ने लगा, सेना ने जो कदम उठाए उससे और गुस्सा बढ़ा, और इसी के कारण जो है कि कई तरह के परिवर्तन वहां पर किए गए। और परिवर्तन करवाने के लिए कहा गया कि आपको चुनाव करवाना चाहिए और चुनाव में जो जीतता है उसको सत्ता हस्तांतरित करना चाहिए। लेकिन चूंकि सेना इस समय सत्ता में थी, जुंटा शासन सत्ता में थी, इसने कहा कि हम ऐसा नहीं कर। इन्होंने राष्ट्रवाद का हवाला देते हुए ये कहते हुए कि अभी हमें म्यांमार या बर्मा में जो है कि सत्ता को और मजबूत करना है, यहाँ पर विकास को बढ़ावा देना है, इन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। हाँ, ये जरूर किया कि 1989 में बर्मा का नाम बदलकर इन्होंने म्यांमार कर दिया, रंगून का नाम बदलकर इन्होंने यंगून कर दिया। अब नाम परिवर्तन इसलिए किया ताकि यह अपने साथ राष्ट्रवादी समूह के एक धड़े को जोड़ सकें, जो यह कह रहा था कि हमारे जो राष्ट्रवाद था, हमने अंग्रेजों से आज़ादी क्यों प्राप्त की, ताकि हम शासन कर सकें। तो सेना ने कहा हम भी तो वही कर रहे हैं। कुल मिलाकर ये सभी चीज़ें चलती रही। फाइनली जब आंदोलन ज़्यादा तेज हुआ तो, और आंदोलन तेज हो रहा था, दूसरी तरफ आंग सान सू की की जो है कि लोकप्रियता बढ़ रही थी। अब ऐसे में क्या हुआ, 1990 में यहाँ पर चुनाव करवाए गए और आंग सान सू की ने जिस पार्टी का गठन किया था और एनएलडी, इसको भारी जीत मिली। लेकिन जो जुंटा शासन था, जो मिलिट्री के समूह का शासन था, उसने कहा हम सत्ता हस्तांतरित करने वाले नहीं हैं, हमने चुनाव करवा दिया, बहुत हुआ, अब हम सत्ता नहीं देंगे। और तो और इन्होंने आंग सान सू की को क्या किया, 20 साल के लिए नज़रबंद कर दिया। और जब नज़रबंद कर दिया तो लोगों को भरोसा नहीं हुआ कि कैसा शासन है जिसने पहले तो खुद शासन किया, फिर कहा कि ठीक है चुनाव करवाते हैं। और चुनाव में जब इनको भरोसा ही नहीं हुआ कि एनएलडी इतनी भारी बहुमत से जीत सकती है, इसका मतलब क्या था, आक्रोश था, और लोगों ने एनएलडी पर भरोसा करके कहा कि हम आपको सत्ता सौंपते हैं। लेकिन जो सेना है वह नागरिक सरकार को सत्ता सौंपने के लिए तैयार नहीं थी। बदले में उन्होंने 20 साल के लिए क्या कर दिया, इनको नजरबंद कर दिया।
वैश्विक आलोचना हुई, जैसे कि इस समय भी हो रहा है। म्यांमार ने इग्नोर किया, कहा कि हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, हमारे यहाँ सब क्या है, चंगा चल रहा है। कुल मिलाकर आंग सान सू की को 1990 से लेकर लगभग 2010 तक या लगभग 20 साल तक इनको क्या किया गया, नज़रबंद रखा गया, अर्थात इनको डिटेन करके रखा गया। इसी चूंकि इन्होंने 1988 के बाद क्या किया था, डेमोक्रेसी को लेकर काफ़ी मूवमेंट किया गया किया था, इसीलिए आंग सान सू की को 1991 में क्या हुआ, शांति का नोबेल पुरस्कार मिला। अब शांति का नोबेल पुरस्कार जब मिला तब यहाँ की जो सरकार, जो शासन था उसके ऊपर एक दबाव बना कि जो डेमोक्रेसी के लिए मांग कर रहा है उसी को आपने डिटेन किया है। खैर, इनको नोबेल पुरस्कार जो है कि घोषणा तो कर दी गई कि इनको नोबेल पुरस्कार दिया जाएगा, चूंकि ये नज़रबंद थी तो इनको जो मिल पाया और नोबेल पुरस्कार वो मिल पाया 2012 में। जब घोषणा हुई तो इनके जो बच्चे थे वो उन्होंने जाके वहां पर उस सेरेमनी में भाग जरूर लिया, लेकिन यह जो शांति का नोबेल पुरस्कार इनको मिल पाया वह जब मुक्त हुई तो उसके बाद 2012 में मिल पाया। तो हमने अभी तक क्या समझा कि कैसे म्यांमार में जो है कि वहाँ पर जो अंग्रेजों की सत्ता है वो कमज़ोर होती है, कैसे सैन्य शासन स्थापित होता है। अब थोड़ा हम इसी में समझते हैं कि इस दौरान भारत क्या कर रहा था। तो हुआ क्या कि आज़ादी के बाद जो है कि भारत ने म्यांमार के साथ अपने संबंधों को काफ़ी मजबूत किया, कई तरह की हमने संधियां की, उन संधियों के माध्यम से हमने म्यांमार के साथ अपने सहयोग संबंधों को मजबूती दी। लेकिन जैसे ही 1962 में यहाँ पर क्या हुआ, सैन्य शासन स्थापित हुआ, उसके बाद भारत ने क्या किया, अपने यहाँ जो है कि इससे दूरी बढ़ा ली। अर्थात जैसे ही म्यांमार में तख्ता पलट हुआ उसके बाद भारत ने कहा चूंकि यहाँ पर लोकतंत्र नहीं है इसलिए हम इस देश के साथ ज़्यादा अपने संबंधों को मजबूत नहीं करें। तो आपको पता है कि यह जो 1962 का समय है वही समय है जब इंडिया चाइना क्या हो रहा है, विवाद हो रहा है, युद्ध हो रहा है। इसके बाद क्या किया चाइना ने, हम तो क्या कर रहे थे लोकतंत्र के नाम पर अलग पड़े हुए थे म्यांमार से, हमने कहा कि कोई संबंध हम आपसे ज़्यादा नहीं बढ़ाएंगे, लेकिन इसी दौरान चीन ने अपना पूरा प्रभाव यहाँ पर बढ़ा दिया और भारत के जो पड़ोसी क्षेत्र थे हर जगह प्रयास किया कि वह अपनी पहुंच को बढ़ाए, और यहाँ पर जो म्यांमार में चीन क्या हो रहा था काफ़ी मजबूत हो गया। और तो और जानिए कि म्यांमार ने जो है कि चीन को अपना कोको द्वीप जो है कि लीज पर दे दिया, और उससे क्या हुआ, बंगाल की खाड़ी में चीन पहुंच गया, हमारे बगल में आकर बैठ गया। भारत को जब ये पता चला तो उसको लगा ये तो हमारे साथ काफ़ी गलत हो रहा है। खैर, इसके बाद भारत ने कहा कि अब हमें थोड़ा सा संतुलन की नीति अपनानी चाहिए। इसी के कारण 1990 के बाद भले ही यहाँ पर सैन्य शासन हो, भले ही 1990 में जब यहाँ पर चुनाव हुए और चुनावों के बाद यहाँ की जो सेना थी उसने नागरिक सरकार को सत्ता सौंपने से इनकार कर दिया हो और सेना ने अपना जो शासन है उसको कंटिन्यू रखा हो, भारत ने कहा कि अब हमें क्या करना है, इसके साथ संबंधों को मजबूत कराना। और इसी के कारण भारत और म्यांमार के संबंध अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा 1990 के दशक से बढ़ने लगे, जबकि अभी भी यहाँ पर डेमोक्रेसी स्थापित नहीं हो पा रही थी। खैर, जैसे जैसे 1990 के बाद चूंकि आंग सान सू की को डिटेन करके रखा गया, नज़रबंद करके रखा गया, वैश्विक आलोचना हो रही थी, कई तरह के म्यांमार या बर्मा पर कहें, अब तो म्यांमार ही हम लोग कहेंगे ज़्यादा ठीक रहेगा, तो कई तरह के उन पर जो है कि प्रतिबंध लगाए गए थे। इस तरह से एक अंतर्राष्ट्रीय दबाव उन पर बढ़ता जा रहा था म्यांमार की सेना। तो वर्ष 2008 में म्यांमार की सेना ने कहा कि हम एक रोड मैप टू डेमोक्रेसी हम जो है कि प्रस्तुत करते हैं और इसके तहत रोड मैप टू डेमोक्रेसी के तहत इन्होंने अपना एक संविधान में संशोधन करके कुछ नियम बना दिए और नियम यह बनाए कि जिससे यहाँ पर जो सत्ता पर भले ही कोई सरकार आए, नियंत्रण वहाँ पर जो है कि सेना का बना रहे। कारण यह था क्योंकि म्यांमार पर जो है कि 1990 के बाद ही कई तरह के जो है कि प्रतिबंध लगने लगे और वैश्विक आलोचना होने लगी। इधर आंग सान सू की की जो लोकप्रियता बढ़ रही थी, तो म्यांमार की जो सेना की सत्ता थी उसने सोचा कि ठीक है, फिर से हम कुछ ऐसा करते हैं जिससे यहाँ पर डेमोक्रेसी के नाम पर भी हम सत्ता अपने पास रख सकें। और इसी के कारण इन्होंने क्या किया कि अपने यहाँ जो संविधान में जो संशोधन किए, जो नियम पारित किए, उसमें कहा कि म्यांमार की संसद और विधानसभाओं की 25 फीसदी जो सीटें हैं वो सेना के लिए आरक्षित रखी जाएंगी, उस पर चुनाव नहीं होगा। इसका मतलब ये है कि यहाँ की जो संसद है, यहाँ की जो विधानसभा है, उसमें 25% वन फोर्थ की हिस्सेदारी सेना की बनी रहेगी। यह हिस्सेदारी इसलिए है ताकि वह अब विपक्ष में खड़े होकर म्यांमार की लोकतांत्रिक सरकार को कोई ऐसा कार्य ना करने दे जिससे वह सेना कमजोर हो सकती। इसी के साथ 2008 वाले नियमों में इन्होंने ये भी कहा कि जो गृह विभाग है, जो रक्षा विभाग है और जो सीमा मामले हैं उस पर भी क्या रहेगा, ये सेना के लिए आरक्षित रहेंगे। अब आपको थोड़ा सा यहाँ की संसद के विषय में ही बता देते हैं। इन्होंने एक परिवर्तन और किया। उन्होंने परिवर्तन यह किया कि इन्होंने एक नियम बना दिया और यह नियम यह बनाया कि कोई भी व्यक्ति यदि किसी विदेशी व्यक्ति से विवाह कर लेता है तो वह राष्ट्र प्रमुख नहीं बन सकता। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे राष्ट्र प्रमुख जो होता है राष्ट्रपति होते हैं, तो इन्होंने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता। और यह नियम इसलिए इन्होंने बनाया क्योंकि आंग सान सू की ने एक ब्रिटेन के नागरिक के साथ जो है कि शादी की थी, उनके बच्चे भी ब्रिटेन में रह रहे थे, तो यह नियम इन्होंने बनाया। खैर, इन सब चीज़ों पर फिर से हम आएंगे। तो हमने क्या कहा, संसद और विधानसभाओं की जो 25% सीटें थीं, कुछ विभाग थे, ये सेना के लिए आरक्षित कर लिए गए।
म्यांमार में जो उच्च सदन होता है इसमें 224 सीटें होती हैं और जो लोअर हाउस होता है, जैसे हमारे यहाँ लोकसभा होती है, यहीं यहाँ पर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव होता है और उच्च सदन जो होता है उसको बोला जाता है house of nationalist, H O N, इसको बोलते हैं एच ओ आर और इसको बोलते हैं उच्च सदन को एच ओ एन अर्थात हाउस ऑफ नेशनलिस्ट, जिसमें 224 सीटें होती हैं। यहाँ की जो वोटर की संख्या है वह 2 करोड़ लगभग 70 लाख है। यहाँ की जो मुख्य विपक्षी दल है वह सैन्य समर्थित union solidarity and development party है और यह क्या है, सैन्य समर्थित है, सरकार पर सेना की तरफ से यह नियंत्रण रखने का कार्य करती है। तो हुआ क्या कि जब वर्ष 2011 में उनको, यहाँ पर ध्यान, 11 में उनको जब रिहा किया गया, किसको, आंग सान सू की को जो रिहा किया गया, तो उसके बाद फिर से ये हुआ कि यहाँ पर चुनाव करवाए जाने चाहिए और चुनाव जब करवाए जाने चाहिए तो उन्होंने कहा कि हम चुनाव करवा लेते हैं, लेकिन कहा कि हमारे जो नियम है 2008 में जो हमने बनाए हैं वो ऐसे ही रहेंगे। लोगों ने कहा ठीक है, हम कर भी उसमें क्या सकते हैं, लोगों ने सहमति जताई। और 2011 में म्यांमार में नागरिक सरकार बनी और जिसमें चुने हुए प्रतिनिधियों के हाथ में कमान सौंपी गई। तो अब देखिए 2010 के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा परिवर्तन देखने को मिलेगा कि यहाँ की जो सेना है वह डेमोक्रेसी की ओर बढ़ रही है, भले ही अपने नियमों अपने हिसाब से संविधान बनाकर बढ़ रही है, लेकिन बढ़ रही है। लेकिन यह जो सरकार 2011 में बनी यह पूर्णतः नागरिक सरकार नहीं थी। कारण यह था कि जिस सेना के पूर्व जो जनरल थे, इनका नाम था थियान सेन, इनको राष्ट्रपति बनाया गया। सोचिए, खैर यह जो है कि राष्ट्रपति इनको बनाया गया, एक सेना और सरकार की मिलीजुली सरकार यहाँ से बनती है। वर्ष 2012 में फिर क्या हुआ, यहाँ के संसदीय उपचुनाव हुए और संसदीय उपचुनाव में जो आंग सान सू की की पार्टी एनएलडी थी उसने क्या किया, 45 में से 43 सीटें अर्थात दो सीटों को छोड़कर बाकी सभी सीटें क्या कर ली, जीत ली। फिर क्या हुआ कि 2000 जो है कि 15 में आंग सू की, आंग सान सू की के नेतृत्व में एल एन एनएलडी ने संसदीय चुनाव में भारी जीत हासिल की और जब भारी जीत हासिल की तो राष्ट्रपति भी इनका ही बनना था। लेकिन आपको जैसा कि हमने बताया कि यहाँ के राष्ट्रपति पद के लिए अनिवार्य था कि, कि उस व्यक्ति ने किसी भी तरह से विदेशी व्यक्ति से शादी ना की। चूंकि यहाँ के, अ, सूकी थी, इन्होंने, अ, क्या किया था, ब्रिटेन के व्यक्ति के साथ, अ, शादी किया था, इसलिए इन्होंने, अ, उनके सलाहकार रहे या उनके ड्राइवर रहे हितन आयु को राष्ट्रपति बनाया और खुद एक नए पद का सृजन कर यह बनी स्टेट काउंसलर। और जब स्टेट काउंसलर बनी तो इस तरह से सत्ता जो थी वो आंग सान सू की के पास थी और नाम मात्र के जो राष्ट्रपति थे वह उसको चलाते थे। सब कुछ अच्छा चल रहा था।
लेकिन इस दौरान अर्थात वर्ष 2015 के बाद यह देखा गया कि आंग सान सू की क्या कर रही हैं, सेना के साथ सत्ता तो चला रही हैं, लेकिन इन्होंने कुछ ऐसी चीजें आई जिससे यह लगा कि सेना क्या कर रही है, मानवाधिकार विरोधी कार्य कर रही है और उन मानवाधिकार विरोधी कार्यों में जो आंग सान सू की हैं वह कोई एक्शन नहीं ले रही हैं। तो इनकी जो छवि बनी थी जिसके लिए इनको नोबेल पुरस्कार मिला था वह धूमिल होने लगी। उसी बीच आपको पता है कि 2016-17 में क्या होता है, रोहिंग्या जनसंहार की खबरें आती हैं और इसमें यह लग, पता चला कि लाखों जो है कि रोहिंग्या समुदाय की हत्या कर दी गई। कई लाख रोहिंग्या जो है कि विश्व में शरणार्थी के रूप में निकले, जैसे भारत से लेकर बांग्लादेश अन्य देशों में आप देखते होंगे। और यहाँ से जो आंग सान सू की की छवि थी वह कमजोर होने लगी और यहाँ पर बात इतनी बढ़ गई कि इनको जो शांति का नोबेल पुरस्कार मिला था उसको भी वापस किए जाने लगा। अब प्रश्न आएगा कि मैं ये सब क्यों बता रहा हूँ? ये इसलिए बता रहा हूँ कि इन कारणों ने क्या हुआ है कि सेना को मजबूती दी। उन्होंने आंग सान सू की ने जिस तरह से सेना का कई मामलों में पक्ष लिया, उससे सेना को पहले लगा कि वो सब ठीक कर रहा और उसने लोगों का भरोसा जीता। और अब जब आंग सान सू की की छवि थोड़ी सी कमजोर हुई, उसने क्या कर दिया, अपना गेम जो पहले से उसका तैयार था वह कर दिया और यहाँ की नागरिक सरकार को हटा दिया। अभी आगे हम और बढ़ें, आपको पता हो तो रोहिंग्या के मुद्दे पर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में मुस्लिम देशों ने गैम्बिया के नेतृत्व में म्यांमार सरकार पर कई तरह के प्रतिबंध की बात की और इस समय सूकी ने अर्थात आंग सान सू की ने सेना का बचाव किया और कहा कि नरसंहार नहीं हो। इसके बाद तो पूरा बवाल कट गया, लेकिन फिर भी सभी कुछ चल रहा था। अब हुआ क्या कि यहाँ पर यह लोगों को समझ में आया कि, कि यहाँ पर जो सेना है, सेना का यह विरोध नहीं कर रही। खैर यहाँ पर भी कोई बात नहीं थी, लेकिन वर्ष 2015 में जब इनको सत्ता मिली, 2020 तक यहाँ जो आर्थिक विकास की दर है उसमें भी कोई खास वृद्धि नहीं देखी गई और ना ही यह समझ में आया लोगों को कि लोकतंत्र और जो लोकतंत्र के साथ विकास का जो सहयोग माना जाता है, एक जो है कि दोनों एक दूसरे को सहयोग करते आगे बढ़ते हैं, ऐसा भी यहाँ के लोगों को नहीं लगा। इससे क्या हुआ कि जो आंग सान सू की के समर्थन में कुछ लोग थे, उसमें से कुछ लोगों के मन में जो डेमोक्रेसी के लेकर एक आइडियाज थे, एक वैल्यूज थे, एक लड़ने की ताकत थी, वो थोड़ी सी कमजोर हो गई। तो कुल मिलाकर यहाँ पर ना तो बहुत ज़्यादा आर्थिक विकास हो पाया, ना जो वहाँ पर अन्य जो कम्युनिटी थे, जो समुदाय थे, क्षेत्र के लोग थे, वो बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड थे। खैर यहाँ के कचिन, सान, चीन और नागा जैसे दर्जनों समुदाय अभी भी बहुत पिछड़े हुए हैं और कई तरह के जाति संघर्ष चल रहे हैं, जबकि 2015 में एनएलडी ने सत्ता में आने से पहले घोषणा किया था कि वह इन समस्याओं और तनाव का शांतिपूर्वक समाधान करेंगे, लेकिन ये समाधान नहीं हो पाए। एनएलडी लंबे समय से सेना के हस्तक्षेप को क्या कर रही थी, एक तरह से कम करने का प्रयास कर रही थी। वो चाहती थी कि सत्ता हमारे पास आए, चुनी हुई सरकार के पास है, लेकिन दूसरे तरफ वो क्या कर रही थी, सर, सेना का बचाव कर रही थी और जो उन्होंने एजेंडे लोगों के सामने रखे थे, चाहे विकास का हो या जो वहां पे संघर्ष है या कम्युनिटी को लेकर, वो सब पूरे नहीं हो रहे थे। खैर, इन्होंने क्या किया कि जो अपनी जो सरकार है, जो लोकतांत्रिक चुनी हुई सरकार थे, इन्होंने बार बार यह कहना प्रारंभ किया कि इसमें सेना का हस्तक्षेप नहीं होना। इसके कारण अंदर ही अंदर क्या हो रहा था, इनके बीच अर्थात आंग सान सू की या फिर सरकार और सेना के बीच कई बार मतभेद उभर रहे थे। कई बार पहले भी ये बात आई कि सेना यहाँ पर फिर से तख्ता पलट कर सकती है, लेकिन यहाँ पर नहीं हो पाया। एक कार्यकाल पूरा हुआ। वर्ष 2020 में क्या किया गया, एनएलडी सरकार ने, अर्थात यहाँ पर पिछले साल एनएलडी सरकार ने संवैधानिक संशोधन के 100 से भी अधिक क्या किए, प्रस्ताव पेश किए और इसमें कई प्रस्ताव ऐसे थे जो कि सेना के नियमों या सेना की शक्ति में कमजोर करते थे, जिसमें इसमें जो संशोधन किया, प्रस्ताव पेश किया, उसमें वह भी प्रस्ताव था जिसके तहत आंग सान सू की राष्ट्रपति पद के लिए अयोग्य थी। अर्थात इसमें जो प्रावधान किया गया था कि जो कोई भी व्यक्ति जिसने विदेशी व्यक्ति से शादी की वो राष्ट्रपति नहीं बन सकता, इन्होंने कहा इसको भी बदलना चाहिए। अब देखिए, जो पहले से सेना और सरकार में मतभेद था वह क्या हो गया, बढ़ने लगा, और जब बढ़ने लगा तो ये जो अंदर ही अंदर तनाव काफी चरम पर पहुंच गया। इसी बीच एक और घटना होती है और वह होता है कि नवंबर 2020 में यहाँ पर संसदीय चुनाव हुए। अब जब संसदीय चुनाव हुए तो यहाँ की सेना यह चाहती थी कि यह जो प्रयास कर रही है प्रयास किसी तरह से सफल ना हो पाए। हालांकि इन्होंने जो यह 100 से अधिक प्रस्ताव पास किए जिसमें सेना की ताकत को कम कमजोर करने का प्रयास किया, यह पास नहीं हो पाए थे। पास इसलिए नहीं हो पाए थे क्योंकि सेना का हमने कहा कि 1/4 तो क्या है उनकी हिस्सेदारी है, प्लस वहां पर जो विपक्षी दल के माध्यम से सेना कंट्रोल करती है। लेकिन नवंबर 2020 में जब यहाँ संसदीय चुनाव हुए तो 315 सीटों पर चुनाव हुए और इसमें से दो सौ अट्ठावन सीटों पर एनएलडी अर्थात नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी को जीत हासिल हुई। आपको पता है कि यहाँ पर जो है कि 440 सीटें होती हैं संसदीय चुनाव में और यह 440 सीटों में से 315 पर चुनाव होता है, 125 सीटें सेना के लिए आरक्षित है। तो इसमें तो कोई चुनाव होना ही नहीं था। होना कितने पर था, 315 पर, और 300 जब 15 पर हुआ तो दो सीटें क्या हुई, एनएलडी को मिल गई। अब यहाँ पर जो है कि सेना को लगा कि हम जैसा सोच रहे थे कि इनकी लोकप्रियता में कमी आई, ऐसा कुछ दिखाई नहीं दिया। तो सेना ने कहा कि इस चुनाव में लगभग 9 मिलियन फर्जी मतदान हुए हैं, अर्थात यहाँ पर अनियमितता हुई है। 9 मिलियन का मतलब आप समझ सकते हैं लगभग 90 लाख लोगों ने या तो फर्जी दूसरे का वोट दिया है या फिर दो-दो बार वोट दिया, कुछ इस प्रकार के। लेकिन यहाँ के चुनाव आयोग ने कहा नहीं, इस प्रकार की कोई धांधली नहीं हुई है और इस धांधली के आरोप को अस्वीकार कर दिया। जब अस्वीकार कर दिया तो अब सेना को लगा कि जिस तरह से मजबूती से सत्ता में आए हैं, आने वाले समय में क्या होगा, ये जितने प्रस्ताव इन्होंने पेश किए थे जिससे यह नागरिक सरकार की शक्ति बढ़ाने का प्रयास कर रहे थे, ये तो और बढ़ाएंगे। सेना प्रमुख जनरल मिंग उन हेलिंग, जिनका नाम इंग्लिश में यहाँ पर लिखा हुआ है, ने इन्होंने कहा चुनाव के बाद कि सेना जो है कि राष्ट्रीय मुद्दों पर वर्ष 2008 के संवैधानिक कानून का पालन करेगी, ना कि किसी अन्य कानून का। इन्होंने दरअसल इसलिए कहा क्योंकि सेना के अंदर ये चलने लगा था कि कभी भी हम तख्ता पलट कर सकते हैं। जब ये चीज़ें बात आई तो यूनाइटेड नेशन के साथ साथ विश्व के लगभग अधिकांश देशों ने ये चिंता व्यक्त की कि यहाँ पर फिर से तख्ता पलट हो सकता है, क्योंकि सेना ये कह रही थी कि चुनाव में धांधली हो रही थी, एनएलडी कह रहा कि नहीं कोई धांधली नहीं होनी, चुनाव आयोग कह रहा नहीं कि सब कुछ ठीक ठाक हुआ है। तो अब क्या था कि सेना ने जो है कि अपनी कमर कसनी प्रारंभ कर दी और यहाँ पे जो अंतर्राष्ट्रीय देश थे, संगठन थे, उन्होंने सेना से कहा कि ना आप ऐसा ना करिएगा कि वहाँ पर फिर से तख्ता पलट हो जाए, क्योंकि यहाँ पर जो एम्बेसी थे उनको ये सूचना मिलने लगी थी कि यहाँ पर तख्ता पलट हो सकता है। तो हमने क्या बताया आपको कि एनएलडी को क्या हुआ था, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में दो सौ अट्ठावन सीटें मिली थी, कौन से, नवंबर 2020 में जो चुनाव हुए थे, और हाउस ऑफ नेशनलिस्ट अर्थात एच ओ एन में इनको 138 सीटें मिली थी, कितनी में से, 224 में से 138, और यहाँ 440 में से 315 पर आपको पता चुनाव होते हैं, उसमें से दो सौ अट्ठावन मिले थे। अब इन जो चुने हुए प्रतिनिधियों की क्या होनी थी, 1 फरवरी अर्थात आज ही के दिन पहली संसद की बैठक होनी थी, और बैठक होने के बाद सरकार यहाँ पर क्या करती, अपने कामकाज प्रारंभ करती, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। आज सुबह म्यांमार की सेना ने तख्ता पलट करते हुए सत्ता अपने हाथ में ले लिया। आंग सान सू की और उनके द्वारा जो निर्वाच मनोनीत किए गए थे, निर्वाचित किए गए थे प्रेसिडेंट विन मिंट को भी क्या किया गया और अन्य प्रमुख नेताओं को डिटेन कर लिया गया और म्यांमार में एक साल के लिए इमरजेंसी घोषित कर दिया गया, अर्थात वहां पे तख्ता पलट हो गया है। सभी बड़े शहरों में इंटरनेट को बंद कर दिया गया है, कई जगह जो कि कम्युनिकेशन के जो केबल हैं उनको जो है कि काट दिया गया है। यहाँ के जो state broadcast agency M R T.
टीवी है इसको भी ऑफ एयर कर दिया गया, अर्थात बंद कर दिया गया है, इससे कोई सूचना जिससे ना फैले। यांगून जो म्यांमार की पुरानी राजधानी सबसे बड़ा शहर है, वहां पर भी इंटरनेट और जो है कि फोन सेवा को सीमित कर दिया गया। अंतर्राष्ट्रीय मीडिया को प्रतिबंधित कर दिया गया है। बैंकिंग सेवाएं लगभग ठप कर दी गई हैं। लोगों को केवल एटीएम से पैसे निकालने की अनुमति है, वो भी लिमिटेड अमाउंट में। और इस तरह से यहाँ पर फिर से सैन्य ताकत लौट आया। सेना ने घोषणा की है कि एक साल के आपातकाल के बाद नए सिरे से चुनाव करवाए जाएंगे और सत्ता हस्तांतरित किया जाएगा, जो कि लगता नहीं है। 1962 से लेकर आप समझिए कि 2010 तक यहाँ पर जो है कि सैन्य शासन रहा। 2010 से एक दशक इस देश ने अभी डेमोक्रेसी की ओर बढ़ना चालू किया था, तब तक उसके पैर फिर से काट दिए गए हैं। एक त, अब जो एक साल होगा जो इमरजेंसी का पीरियड हो, इसमें सेना का जो संचालन हो करेंगे वो सैन्य प्रमुख मिन ऑंग जो है कि लाइन चलाएंगे। तो नाम याद रखिएगा, मिन ऑंग लाइन चलाएंगे। इनके पास विधायिका की, प्रशासन की और न्यायपालिका संचालित करने की पूरी शक्ति इनको दे दी गई है। कुल मिलाकर यहाँ पर जो सेना है उसने पूरी सत्ता ले ली है। एनएलडी ने सू की गिरफ्तारी के बाद जो है कि लोगों से अपील की है कि सेना के इस तख्तापलट को किसी भी सूरत में स्वीकार ना किया जाए। और इससे ये संभावना है कि यदि एनएलडी के समर्थन में लोग उतरते हैं तो यहाँ पर गृह युद्ध भी हो सकता है। हालांकि देखना होगा, यहाँ पर जो मिलिट्री है उसने काफ़ी मजबूत तरीके से पहले भी शासन चलाया है, अब तो पूरी फौज जो है कि पूरा जितना म्यांमार के जितने बड़े क्षेत्र हैं, बड़े प्रतिष्ठान हैं, सब पर सेना का कब्जा हो चुका है। अमेरिका ने कहा है कि हम म्यांमार की लोकतांत्रिक संस्थाओं के साथ मजबूती के साथ खड़े हैं और जो यहाँ की सेना ने कदम उठाए अगर उसको नहीं वापस लिया गया तो हम खड़े कदम उठाएंगे। देखना होगा कि क्या होता है। भारत ने इस पर चिंता प्रकट करते हुए कहा कि कानून के शासन और लोकतांत्रिक प्रक्रिया का पालन करना चाहिए, हम चीज़ों पर नज़र बनाए हुए हैं। भारत बहुत ही जो कि सॉफ्ट तरीके से चीज़ों को डील करता है, मतलब उसका अपना एक तरीका है कि वो किसी भी चीज़ को बहुत ज़्यादा हाइप नहीं करता, अंदर अंदर कुछ भी होता रहता है। खैर, अब हम समझेंगे कि ये जो पूरा घटनाक्रम हुआ है, ये पूरा घटनाक्रम भारत के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, इसको समझिए। इसकी जो लोकेशन आपने देखा, मैंने क्या बताया कि यह एक ऐसे क्षेत्र पर है जहां से चाइना एंटर हो सकता है, जिस माध्यम, जिस क्षेत्र से होकर पाकिस्तान हमारे यहां अलगाववाद और आतंकवाद को बढ़ावा दे सकता है। यह जो क्षेत्र है यहां से होकर ड्रग्स से लेकर कई तरह के अवैध कारोबार हो सकते हैं। इस क्षेत्र से इसकी जो लोकेशन है इससे होकर हम आसियान देशों तक पहुंच सकते हैं। यह इसकी जो लोकेशन है उसके लोकेशन का अगर सही से प्रयोग किया जाए तो हम नॉर्थ ईस्ट में क्या कर सकते हैं, डेवलपमेंट को बढ़ावा दे सकते हैं। तो इसकी जो लोकेशन है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। ऐसे में अगर यहाँ की जो सेना है, हालांकि भारत ने यहाँ की सेना ने जो सरकार चलाया था 1990 के बाद उन्नीस 1990 से लेकर 2010 तक उस समय संबंध ठीक रखे थे, बहुत अच्छे तो नहीं कह सकते, ठीक रखे थे। लेकिन यह अब ये देखना होगा कि भारत इसको कैसे जो है कि डील करता है। अगर भारत जो है कि इसको छोड़ देगा तो इसकी जो लोकेशन है, इसकी जियोपॉलिटिक्स का फायदा इस समय चाइना और पाकिस्तान के द्वारा उठाया जाएगा। और आपको याद हो तो एक और देश हमारे पीछे पड़ा हुआ है जिसका नाम है तुर्की। खैर वो देखने, आपको पता है कि अगर इस क्षेत्र में शांति रहती है, यहाँ पर चुनी हुई सरकार रहती है, वहाँ पर डेवलपमेंट को बढ़ावा देता है, तो वहाँ से पूर्वोत्तर में हमारे शांति स्थापित हो सकती है। अलगाववाद को हम रोकते आए हैं, रोक सकते हैं, आतंकवाद को हम खत्म कर सकते हैं। इन सभी कारणों की वजह से इसकी जो लोकेशन है काफ़ी महत्वपूर्ण। चूंकि आपको पता है कि आ, आ, जो है कि म्यांमार क्या है, आसियान का सदस्य देश है, तो आसियान के लिए हमारे रूप में एक प्रवेश द्वार का कार्य करता है, इसलिए भी यहाँ पर शांति रहना हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपको पता है कि पूर्वोत्तर में हम जो विकास और शरणार्थी समस्या को फेस करते हैं, चूँकि हमने पूर्वोत्तर में जो विकास किया है काफ़ी कम किया है और यहाँ पे कई क्षेत्रों से आकर शरणार्थी बस गए हैं, चाहे बांग्लादेश से, इवन खुद म्यांमार से, वो भी एक चुनौती है। तो यहाँ पर अगर हिंसा बढ़ती है म्यांमार में तो हमारे यहाँ शरणार्थी समस्या बढ़ेगी। पूर्वोत्तर में जो हम विकास को एजेंडा बनाकर जो म्यांमार के माध्यम से हम करना चाहते तो वो भी प्रभावित होगा। चीन को भारत से दूर रखने के लिए क्या होगा, यहाँ की जो मिलिट्री शासन है वह काफ़ी महत्वपूर्ण कदम उठा सकते हैं। अर्थात अगर सोचिए यहाँ की जो सैन्य ताकत है उसकी नज़दीकी चाइना के साथ, जो कि कभी कई बार रही भी है, और इसी के कारण देखिए जो कोको आइलैंड है वह चाइना को मिला भी है। तो यहाँ पर अगर चाइना को काउंटर करना है तो भारत को थोड़ा सा संभल कर यहाँ पर चलना होगा। भारत ने बड़ी मात्रा में आपको पता है यहाँ पर निवेश भी किया है, एक दो नहीं कई निवेश किए हैं। जैसे आपको पता है कि भारत म्यांमार और जो है कि एक त्रिपक्षीय जो है कि राजमार्ग यहाँ बनाया जा रहा है। ऐसे ही हम सितवे कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट पर हमने काम कर रहे हैं। सितवे जो है कि म्यांमार का बंदरगाह है, कलादान जो है कि नदी मिजोरम से होकर म्यांमार में प्रवेश करती है। तो इसको जोड़कर हम क्या कर रहे थे, नॉर्थ ईस्ट वाले क्षेत्र में हम जो है कि शांति को बढ़ाने का प्रयास कर रहे थे। इसी तरह से जो भारत और म्यांमार हैं वह जो है कि इम्बेक्स नाम का जो है कि एक मिलिट्री एक्सरसाइज करते हैं, जिससे दोनों देश संयुक्त रूप से बंगाल के खाड़ी वाले क्षेत्रों में अपनी पोजीशन को मजबूत कर सकें। दोनों देश बौद्ध सर्किट को जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं, चूंकि इससे सांस्कृतिक संबंध हमारे मजबूत होते हैं। तो कई तरह से अगर हम देखा जाए तो म्यांमार हमारे लिए महत्वपूर्ण है। अब देखना यह होगा कि भारत वहां पर जो सत्ता परिवर्तन हुआ है उसके साथ कैसे अपने संबंधों को आगे बढ़ाता है, चाइना को कैसे काउंटर करता है। I hope आप समझ पाए होंगे कि यहाँ पर जो तख्ता पलट हुआ है वो कितना गंभीर है, कितना चुनौतीपूर्ण है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.